नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल एक्जाम ओरियेंटिड में तो आज हम इस वीडियो में भारतिय सम्विधान के अती महत्वपूर्ण शंशोदन के बारे में चर्चा करेंगे अनुच्छे 368 में भारतिय सम्विधान शंशोदन की प्रिक्रिया वा शक्ती का बिस्तरत उपवंद किया गया है भारतिय सम्विधान में शंशोदन की प्रिक्रिया दक्षन अफरेका के सम्विधान से गरहन की गई है आगे देखते हैं पहला सम्मिदान चंशोदन जो कि आपकी परिक्षा की दरश्ची से बहुती जादा महत्वपून है 1951 में ये संशोदन किया गया था इस संशोदन में नवी अनिसुची को जोड़ा गया जो कि भूमी सुधार से सम्मंधित है और अनुच्छेद 15 का चार इस सम्मिदान चंशोदन में जोड़ा गया जो कि SC वा ST के अधिकारों से सम्मंधित हैं चलिए आगे देखते हैं अगला सम्मिदान चंशोदन तो सात्वा सम्मिदान चंशोदन जो कि हमारी प्रिक्षा की तरश्ची से बहुत मेरुकून है वो 1956 में आया बहाशाई आधाहर पर राज्यों की मांग की समस्या का समाधान करने के लिए राज्य पुनर गठन आयोग का गठन किया गया इस सम्मिदान के माध्यम से राज्यों को का खा गा तथा गा श्रेणी से निकाल कर भारत को 14 राज्यों वा 6 संग राज्य छेत्रों में विवाजित कर दिया गया तो इतना सब कुछ सम्मिदान चंशोदन सात्वें किया गया तो चलिए अगला संविधान चंशोदन देखते हैं 21 संविधान चंशोदन जो कि हमारे भासा से संबन देते हैं तो संविधान की आठवी अनुसूची में सिंधी भाशा को पंदरवी भाशा के रूप में शामिल किया गया तो इस संचोधन से पहले हमारे सम्मेदान में कतनी भषा थी? वो 14 भषा थी अगले संचोधन की तरफ आते हैं 71 संचोधन जो की 1952 में किया गया हमने भषा के अधार पर या फिर भषा से समभन दिद जितने भी संचोधन किये गए हैं उनको हमने सब एक साथ ले लिया गया है समिधान, चंशोदन, 21, 71 और 92 तो इन सब को हम एक साथ में देख लेते हैं तो 71 वा समिधान, चंशोदन, आठवी अनिसूची में तीन और भाषाओं को जोड़ा गया ठीक है वह वासा कौन-कौन सी थी नेपाली, मडीपुरी और कॉंकडी इसको हमें एक पहुत ही अच्छी शौट ट्रिक से याद कर सकते हैं न, म, क, तो 71 में नमक, तो 71 में समिधान, चंशोदन में नमक, ना से नेपाली, मा से मडीपुरी और का से कॉंकडी चलिए अगला सम्मिधान, चंशोदन देखते हैं तो 92 में सम्मिधान, चंशोदन 2003 में किया गया आटवियन निसूची में चार और भाषाओं को जोड़ा गया ठीक है आपको इस बात को भी याद रखना है कि 52 में सम्मिधान, सम्मिधान, चंशोदन कब हुआ था? मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, वहाँ है B, D, M, S B से बोडो, D से डोगरी, M से मैतली, S से संधाली तो चलिए अगला सम्मिधान, चंशोदन देखते हैं तो 42 में सम्मिधान, ये तो आपकी परिक्षा की दरश्चीत बहुत ही महतबूर है समझो जो भी competitive exam होना है और सम्मिधान, चंशोदन से कोई question बनता है तो इस सम्मिधान, चंशोदन से निश्चित ही रूप से एक question जरूर आपको देखने को मिलेगा तो 42 मर सम्मिधान, चंशोदन कब हुआ था? 1976 में इसे लगू सम्मिधान, mini constitution के नाम से भी जाना जाता है तो लगू सम्मिधान, इसी को कहते हैं 42 मर सम्मिधान, चंशोदन अगला point देखते हैं, एक नए अध्याय भाग 4 का में अनुछे 51 का को जोड कर नागरिकों को 10 मूल कर्तव व्यू का उलेख किया गया तो इसमें क्या किया गया, एक नए अध्याय जोडा गया भाग 4 का, जिसमें 51 का अनुछेद जोड कर उसमें 10 मूल कर्तवियों के बारे में उलेख किया गया है अगला देखते हैं, उद्देशिका में 3 शब्द जोडे गया तो इस ही सम्मेदान संशोधन के द्वारा उद्देशिका में हमारी 3 शब्द नए जोडे गया जो कि थे समाजवादी, पंत निरपेक्ष, अखंडता तो इस सम्मेदान संशोधन में कुल 52 अनेच्छोदों में संशोधन किया गया था अगला महत्वपूर्ण संव्दान शंशोधन देखते हैं 54 में संव्दान शंशोधन जो कि 1978 में किया गया अनोच्छे 31 को निरस्थ कर संपत्ती के अधिकार को एक विधिक अधिकार बना दिया गया तो पहले संपत्ति का अधिकार कौन से आर्टिकल में हुआ करता था आर्टिकल 31 एकत्तेस में ठीक है जब वह एक विदिक अधिकार बन गया तो वह किस आर्टिकल में पहुच गया तो आर्टिकल 300 का ठीक है इस बात को आप याद रखेंगे कि या आर्टिकल 300 का में पहुच तो अगला सम्विधान चंशोदन देखते हैं 52 वा सम्विधान चंशोदन जो की 1985 में हो दा आपको इस बात को भी आद रखना है कि कौन सा सम्विधान चंशोदन कौन सा अमेडमेंड कौन सी सन में किया गया तो इस सम्विधान चंशोदन के द्वारा सम्विधान में 10 वी अन इस संविधान चंशोधन के दौरा अनुच्छे 326 में चंशोधन करके लोकसभा तथा राज्य विधान सभाओं के चुनाव में मतदान करने की आयू 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई तो कौन से संविधान संशोधन में 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दी गई थी तो 61 वर्ष संविधान संशोधन था यह कुश्चन PCS में पूछा गया था तो इस कुश्चन को आप जरूर से जरूर याद रखना क्योंकि यह कुश्चन भी बहुत ही जादा परिक्षा की दरिश्टी से महत्वपून है तो अगले संविधान संशोधन की ओर आते हैं वह है 73 वर्ष संविधान संशोधन जो की 1992 में किया गया था ग्यारवी अनुसूची को जोड़ कर भारत में 3 इस्तरिय ग्राम मद्देवर्ती तथा जिला इस्तर पंचायती राज की विवस्ता का प्रावधान किया गया थीक है तो ग्यारवी अनुसूची किस से जोड़ी गई तो यह जोड़ी गई 73 वे संविधान संशोधन से तो और इसमें 29 विशों को उलेक किया गया है जो की एक विशेश अधिकार देते हैं ग्राम पंचायत को जो की विशेश अधिकार देते हैं पंचायती रा अगले संविदान शंशोदन की ओर आते हैं 74 संविदान शंशोदन यह संविदान शंशोदन 1992 में हुआ था इस संविदान शंशोदन द्वारा संविदान में बारवी अनुसुची जोड कर नगरिये स्थानी शाषन को संविदान एक संग्रक्षन परदान किया गया ठीक है औ और इसमें 18 विशहों का उलेख किया गया है तो 73 सम्मिदान 16 अदन कभ हुआ था वह भी हुआ था 1992 में और 74 सम्मिदान 16 अदन कभ हुआ था वह भी हुआ था 1992 में ही ग्यारवी अनुसूची में कितने विशय दिये गए हैं तो वह दिये गए हैं 29 तो इसको याद कैसे करेंगे यह 11 है तो यहाँ 2 2 प्लस 9 9 कितने हो जाते हैं 11 तो इस तरीके से ग्यारवी अनुसूची में कितने 29 विशय के बारे में बात की गई है ठीक है ऐसे यहाँ पर 18 वि आमधिदान चंचोधन देखते हैं 86 सा म इच आसजेकां संविदान चंचोधन 600 को है Is Haqadana संशोधन के द्वारा 6-14 वर्ष के बच्चों के लिए अनिवार एवम निशुल की सिख्षा को मौलिक अधिकार के रूप में मानिता देने की बस्ता की गई तो 6-14 वर्ष की आईउ तक के बच्चों के लिए एक मौलिक अधिकार मना दिया गया जो कि उनकी सिख्षा से संबंदित था और इसमें अनुचे 51 का में 11 कर्टब वे जोड़ा गया अगला है स्वाब संब्धान चंशोदन जो की 2015 में किया गया इस संब्धान चंशोदन के माध्यम से भारत और बांगला देश के मध्भूमी सीम समझौता लागू किया गया तो अगला सम्मिधान चंशोदन देखते हैं वह है 101 मा सम्मिधान चंशोदन ठीक है जो की 2016 में किया गया था इस सम्मिधान चंशोदन द्वारा सम्मिधान में एक नया अनुच्छे 246 A को जोड़ कर GST को लागू किया गया GST को लागू किस सम्मिधान की द्वारा किया गया था तो यह क्या किया गया था विजय केलकर सम्मिधी यही प्रशन है जो आपकी परिक्षाओं में पूछे जाते हैं कि GST को कौन सी सम्मिधी ने पेश किया था या किसने लागू किया था GST एक indirect tax है ठीक है ये सब बाते आप याद रखना ठीक है तो अगले संविधान चंशोदन की ओर आते हैं अगला संविधान चंशोदन है 102 संविधान चंशोदन जो की 2018 में किया गया था इस संविधान चंशोदन दोरा राश्टी पिशला वर्ग आयोग को संविधानिक दरजा दिया गया ठीक है ऐसे ही अगले संविधान चंशोदन की ओर आते हैं 103 संविधान चंशोदन जो की 2019 में किया गया इस संविधान चंशोदन के दोरा समाने वर्ग के गरीवों को 10 परतिशयत का आरक्षण दिया गया ठीक है जिसको हम EWS कहते हैं अगला संविधान चंशोदन देखते हैं 104 संविधान चंशोदन जो की 2019 में किया गया था इस संविधान चंशोदन दोरा अनुसूचित जाती एवं अनुसूचित अनजातियों के लिए आरक्षण की अविधी को 10 वर्ष और बड़ा दिया गया ठीक है तो ये थी आज हमारी वीडियो जो की बहुत ही महत्वपूर्ण संविधान चंशोदन पर आधारित थी तो हमने इस वीडियो को इस प्रकार से बनाया है कि जो भी एक्जाम्स में कुश्चन्स पूछे जाते हैं उन सभी संविधान चंशोदनों को उठा कर हमने वस यहाँ पर आपके सामने पेश कर दिया है जो की आपकी आने वाली परिक्षाओं के लिए बहुत ही जादा महत्वपूर्ण है तो आप इस वीडियो को बार-बार देखें अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट करके नीचे बता सकते हैं और बाकि हमारी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें दने वाद